नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक अनुभव लेंगे जो कि अंधेरी रात में चेन्नई की सड़क पर मौजूद एक विशेष तरह की आत्मा के विषय में दर्शाता है और यह अनुभव एक साधक ने भेजा है। तो चलिए पढ़ते हैं इनके पत्र को और जानते हैं इस अनुभव के विषय में। नमस्कार गुरुजी, मेरी उम्र 35 साल है और मैं फिलहाल बेंगलोर में एक आईटी कंपनी में काम करता हूं। आप कृपया कर मेरा नाम और शहर को गुप्त ही रखने, क्योंकि शायद मेरे परिवार के कुछ लोग आपके चैनल को सुनते होंगे। यह 2010 की बात है जब मैं चेन्नई में काम करता था। कॉलेज से 2009 में ग्रेजुएट होकर परिवार की आर्थिक रूप से मदद करने के लिए मैं जॉब ज्वाइन कर लिया था। यह बात उस समय की है जब मैं पूरा एक नास्तिक था और मेरे दिनचर्या में भी कोई खास सात्विकता नहीं थी। कहने का ये मतलब है कि मैं नॉनवेज दोस्तों के साथ ड्रिंक आदि करता था और मैं अपनी जिंदगी में शारीरिक संबंध भी पहले बना चुका था। बात यह है कि मैं कोई खास लड़का नहीं था, पर मैं हमेशा अपनी सोच को साफ रखने की कोशिश जरूर करता था। हालांकि मैं पूर्ण भी नहीं कभी देखा था और उन दिनों में पर लड़कियों और औरतों के लिए मेरे अंदर बहुत सम्मान था। कॉलेज और कॉलेज के बाद अपनी गर्लफ्रेंड से भी मैं शारीरिक संबंध तभी बनाया था, था जब मैं उन्हें जीवन भर साथ रहने का खुद के लिए संकल्प लिया था। पर आज की वास्तविकता यह भी है कि लड़कियां शारीरिक संबंध पर उतना ध्यान नहीं देती। शायद इसलिए आज तक मैं बहुत बार किसी न किसी के साथ प्यार में पड़ा, पर सभी ने एक ही समय के बाद मुझे छोड़ दिया। शायद यह मेरे ही प्रारब्ध है कि लोग जिस की चाहत रखते हैं वो तो मुझे बहुत लड़कियों से प्राप्त हुआ, पर ज्यादा समय तक किसी से प्यार नहीं कर सका। खैर, मैं वापस उस घटना पर आता हूँ। मैं एक बड़ी आईटी कंपनी में नए नए जॉब पकड़ा था और मेरी ट्रेनिंग चल रही थी। ऑफिस के समय ऐसे ही कि मुझे घर आते वक्त रात के 9 से 10 बज ही जाते थे। 2009 का साल था, फ्राइडे की रात थी और मैं थका हुआ था, बस से घर लौट रहा था। चेन्नई ऐसा शहर है जो आज भी रात 10-11 बजे तक शांत और सो जाता है। उस रात मैं बहुत थक गया था, थोड़ी नींद भी आ रही थी, पर मन में खुशी भी थी कि अगले दिन छुट्टी है और मैं दोस्तों के साथ पार्टी करूंगा। मन में यही सोच लिया। मैं बस से बस स्टॉप पर उतरा जो मेरे घर से कुछ कदम की दूरी पर होगा। बस स्टॉप के सामने एक चेन्नई की बहुत ही पुरानी शॉपिंग मॉल है। जब मैं बस से उतरा तो देखा कि उस शॉपिंग मॉल की सीढ़ियां से एक 20 से 21 साल की लड़की नीचे उतर रही थी। वो दिखने में सांवली, अच्छी तरह मेंटेन फिगर की और हाथ में दो शॉपिंग बैग ली हुई थी। मैं बस से उतरते ही उसके साथ अपने रास्ते चल दिया। जब उसने मुझ मुझे पीछे से टोका, जब मैं मुड़कर देखा तो उसका चेहरा में थोड़ा डर और कंफ्यूजन सा मालूम हुआ। उसने बहुत ही अच्छे से मुझसे पूछा कि विजयनगर जाने वाली बस कहाँ मिलेगी। मैं उसे अपने हाथों से डायरेक्शन देकर बताया और फिर आगे बढ़ने लगा कि उसने मुझे फिर से टोका। वो बोली कि मैं भी उसी डायरेक्शन में जा रहा हूँ जहाँ उसे जाना है, और क्योंकि रात ज़्यादा हो गई है और रोड खाली हो गई है, वो भी मेरे साथ चलने लगती है। मुझे एहसास हुआ कि इतनी मदद तो मुझे ज़रूर करनी चाहिए और मैंने उसे अपने साथ लेकर उसे चलने लगा। चलते चलते हम बात कर रहे थे, जिसमें वह बताई कि वह अंडमान से है और यहाँ कॉलेज की स्टूडेंट है। आज रात वो शॉपिंग मॉल में घूमते घूमते समय पर ध्यान ही नहीं दी और बाहर निकली तो काफ़ी देर हो गई थी। हम दोनों हिंदी में ही बात कर रहे थे क्योंकि वह भी हिंदी बोलने वाली जगह से थी और मैं भी। उसकी बातों को सुनकर मुझे थोड़ा आश्चर्य भी हुआ। उसके कारण यह था कि वह जिस शॉपिंग मॉल में गई थी वह रात नौ बजे ही बंद हो जाता है। साथ ही चेन्नई जैसे शहर में हिंदी बोलने वाले कॉलेज स्टूडेंट मोस्टली ग्रुप में ट्रैवल करते हैं क्योंकि वहाँ बोलचाल की काफ़ी समस्या होती है। तमिल लोग न ज़्यादा हिंदी समझते हैं और न ही बोलना पसंद करते हैं। ये सभी बातें को सोच करके मुझे लगा कि उसके बातें सच नहीं हो सकती। फिर भी हम कुछ और साथ चले और फिर अलविदा का वक्त आ गया था, क्योंकि मुझे राइट साइड से अंदर जाने वाली रोड लेनी थी और उसे वो हमें मेन रोड क्रॉस करके अपोजिट डायरेक्शन की रोड की बस स्टॉप में बस का वेट करना था। उसकी सुविधा के लिए मैं उसे बस नंबर बताया और अपनी राह चलने लगा कि उसके चेहरे पर फिर हल्का सा डर दिखने लगा। वो बोली कि उसे रोड क्रॉस करने में डर लगता है और मेरे हाथ पकड़कर बोली कि प्लीज उसे रोड क्रॉस करा दो। फिर मुझे आश्चर्य हुआ क्योंकि रोड खाली सी थी, बस कुछ गाड़ियां और बस ही दिखती थी। खैर, उसने मेरे हाथ को जोर से पकड़ ही लिया था, इसलिए मैं उसके साथ रोड क्रॉस करने लगा। रोड क्रॉस करने के बाद उसके चेहरे में एक हल्का सा मुस्कान आया और वह मुझे बोली कि अब साथ में बस स्टैंड चलो क्योंकि शायद इतनी देर हो गई है कि अब बस भी ना मिले। उसकी बात सच थी क्योंकि उसे जहां जाना था वहां की बस रात दस बजे के बाद मिलना बहुत ही मुश्किल था। एक अच्छा इंसान होने की सोच से मैं बोला कि अब मैं उसे बस में बिठाकर बाद ही घर जाऊंगा। वह भी खुश होकर हाथों ही हाथों में हाथ डाल पड़ी और बस स्टैंड में बस एक दो ही लोग और हम करीब पांच मिनट ही वहां वेट किए ठीक है। वो फिर बोली, उसने कहा कि उसे जोर की भूख लगी है। यह सुनते ही मैं तुरंत बोला कि अगर तुम अभी होटल में खाना खाओगी तो पक्का बस छूट जाएगी, पर वो जिद करने लगी। फिर मैं उसे पास के ही एक मूवी हॉल के सामने देर रात तक खुली रहने वाली होटल में ले गया, जहां हम पाँच से दस मिनट में खाना खा के मेनू देखते रहे और फिर वह बोली कि उसे इसमें से कोई भी खाना पसंद नहीं है। फिर मैं बोला कि अब यही खाना खाया हो तो खा लो, फिर वापस बस स्टैंड जाना होगा। अब तक रात के साढ़े दस बज चुके थे और जब हम वापस बस स्टैंड पहुंचे तो वहां कोई भी नहीं था। मुझे आज भी याद है कि वह रात बहुत काली सी थी, पता नहीं अमावस्या थी या नहीं, पर बहुत ही काली काली सी वह रात थी। अब हम दोनों बस स्टैंड में वेट करते रहते। दस से पंद्रह मिनट बीत गया और कोई भी बस नहीं आ रही थी। इसी बीच उसके मुझसे कहा कि अगर मुझसे कोई दिक्कत ना हो तो वह आज की रात मेरे साथ मेरे घर में ही बिताकर कल सुबह निकल जाएगी। जब उसने यह कहा तो मेरे मन में बहुत सारे विचार दौड़ने लगे। शायद कोई और होता तो खुशी खुशी उसे घर ले जाता, पर मुझे यह ठीक नहीं लग रहा था। उस समय मुझे दो बातों का एहसास हुआ। पहला यह कि यह लड़की कोई।
ढंग के और शायद घर में एंट्री लेकर रात में अपने दोस्तों को बुलाकर चोरी वगैरह करवा दे, या फिर यह जरूर कोई बहुत पिशाच है या मुझे बहकार कर मेरे साथ कुछ गलत करना चाहती है। आप ही सोचे कि एक अनजान अच्छी दिखने वाली 20-22 साल की लड़की ऐसा क्यों बोलेगी। मैंने उसे बताया कि मेरे रूम में मेरे साथ दो दोस्त रहते हैं और अगर घर में लड़की लाया तो उनकी नीयत बिगड़ सकती है। यह बात सच भी थी क्योंकि मेरे साथ मेरे दो दोस्त रहते थे और वह शायद अभी तक ड्रिंक्स करके काफी नशे में भी होंगे। वह बोली कि ऐसा नहीं होगा और वह किचन या बाथरूम में रात बिता लेगी और उसे मुझ पर पूरा विश्वास है। मैं फिर भी नहीं माना और उसे बोला कि ऐसा संभव ही नहीं है। तभी एक बस आई जो उसके घर की तरफ नहीं जाती थी, पर एक मेन बस स्टैंड जाती थी जहां से उसके घर की तरफ की नाइट बस मिल सकती थी। मैं उसे तुरंत लेकर बस में चढ़ गया। मैं उसे बस में अकेला नहीं छोड़ना चाहता था क्योंकि बस में अंधेरा था और बहुत कम लोग थे और उसे शायद आगे कहाँ और कैसी अगली बस लेनी है वह भी नहीं पता था। उस लड़की की तरफ से मुझे किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी या खतरे का एहसास नहीं हो रहा था और मैं नहीं चाहता था कि किसी लड़की का रात में कुछ बुरा हो जाए। बस में टिकट लेने के बाद मैं उसे एक सीट में बिठाया और उसके आगे वाली सीट में बैठ गया। वह तुरंत बोली कि तुम इतना शर्माते क्यों हो, मेरे साथ साथ मेरे बगल में बैठो। मैं ना बोला तो वह मेरे हाथों को कुछ करके मुझे अपने पास बिठा लिए और अपना सर मेरे कंधे पर रखकर मुझसे बातें करने लगी। वह बोली कि उसे मेरे साथ समय बिताना अच्छा लग रहा है, पर उसे यह भी बुरा लग रहा था कि उसकी वजह से मुझे यह सारी मुसीबत झेलनी पड़ रही है। मैं बोला कि ऐसी कोई बात नहीं है और उसे मैं बस स्टॉप में अगली गाड़ी में बिठाकर वापस घर लौट जाऊंगा। पर सच ये था कि रात इतनी हो गई थी कि उसके लॉन्ग रूट की बस तो नाइट बस सेवा में मिल जानी थी, पर मुझे वापस घर जाने की भी कोई बस नहीं मिलने वाली थी। किसी की मदद करने के चक्कर में मैं खुद ही फंसने वाला था। हाँ, मैं बस स्टैंड कुछ पंद्रह मिनट में पहुंच गया। वो बड़ा सा बस स्टॉप था जहां कुछ तीन चार लोग थे और बस कंडक्टर ड्राइवर लोग थे। वहां पहुंचते ही मुझे उसके रूट में जाने वाली बस अंधेरे में लगी हुई दिखाई दी। कुछ ड्राइवर से पूछा तो वह बताया कि वह बस अगले पंद्रह मिनट में स्टार्ट होगी। हम बस के पास पहुंचे जो बिल्कुल एक अंधेरे कोने में लगी थी और उसमें कोई भी नहीं था। मैंने उस लड़की से कहा कि तुम बस में बैठ जाओ, मैं बस के बाहर खड़ा रहूंगा और जब तक बस ना चले वहीं से उसकी देखभाल करूंगा। पर जैसा मुझे पता था वह नहीं मानी और मुझे भी अपने साथ उस अंधेरी बस के अंदर ले गई और हम एक सीट में बैठकर बातें करने लगे। उसी दौरान वह मेरे शर्ट की कॉलर पकड़ के मुझे किस करने की कोशिश की, जो मैं तुरंत ही उसे रोक दिया। मुझे किस करने से कोई प्रॉब्लम नहीं था, पर अगर चेन्नई जैसे शहर में कोई ऐसा करता देख लेता है तो मुझे तो मार मिलती ही, साथ में लड़की के साथ भी बुरा हो सकता था। खैर वो जबरदस्ती नहीं की, बस मुस्कुराई और हल्के से गले लगकर बोली thank you. कुछ देर में बस ड्राइवर आ गया और एक दो पैसेंजर भी चढ़ गए और मैं बस से नीचे उतरने ही वाला था कि उसने बोला कि मैं इतना मदद किया हूं, इसलिए फिर कभी मिलकर वह मुझे thank you कहना चाहती है। और ऐसा कहकर उसने मुझसे मेरे फ़ोन नंबर को मांगा। अब बस स्टार्ट हो गई थी, इसलिए मैं उसे जल्दी से नंबर दिया। बस से निकला, खिड़की से उसे बाय किया और बस चल पड़ी। वैसे मैं उसे अपना फ़ोन नंबर तो दिया था, पर लास्ट का नंबर गलत दिया था, क्योंकि यह क्या हो रहा था मेरी समझ से बाहर की बात थी और यह कोई नॉर्मल घटना बिल्कुल नहीं थी। मुझे उस लड़की से कोई भय नहीं हुआ और उसके साथ समय बिताने पे एक हल्का सा प्यार भी एहसास हुआ, पर मैं उसे फिर कभी नहीं देखा। गुरुजी, मेरा आपसे यह क्वेश्चन है कि आपको क्या लगता है कि वह कौन थी? वह जो भी थी इंसान तो नहीं थी, कोई नेगेटिव शक्ति भी नहीं मालूम होती, पर कोई अप्सरा, परी या यक्षिणी होती तो शायद मुझसे कुछ अच्छा परिणाम देखने को मिलता, पर ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। यह बात का मुझे विश्वास है कि यह जो भी शक्ति थी वह मेरे चरित्र की परीक्षा ले रही थी। पता नहीं अगर मैं फेल हो जाता तो मेरे साथ क्या होता। आप बताएं गुरुजी कि यह कौन थी और इस घटना के पीछे क्या प्रयोजन था। यह बस एक अनसुलझा सा रहस्य बनकर रह गया। आपको बहुत आदर पूर्वक प्रणाम। गुरुजी, अगर आपको यह अनुभव अच्छा लगा हो तो मेरा नाम बताए बिना इसे प्रकाशित जरूर करें।
तो देखिए, यहाँ पर इन्होंने एक अनुभव को बताया है। ज़्यादातर जो भी आत्माएं होती हैं और उनकी कोई इच्छा अधूरी रह जाती है, जैसे कि कोई लड़की अगर सड़क दुर्घटना में मर गई हो रोड क्रॉस करते हुए, तो इस तरह की स्थिति में भूतनी बनकर रह सकती है। या जिस लड़की के साथ उसके प्रेमी ने गलत किया हो और ऐसी जगहों पर उसे अकेला छोड़ दिया हो, तो भी ऐसा अधिकतर घटित होता है और वह लड़की के रूप में आत्मा भटकती रहती है। उसकी पूर्ण इच्छा तभी पूरी हो सकती है कि जब उसे कोई रोड पार करा के उसके गंतव्य तक पहुंचा दे जहां उसे जाना है। और यहाँ पर आपने बिल्कुल वही किया, बिना कोई गलती किए उसकी मदद की। इसी वजह से अंतिम इच्छा जो थी वह पूर्ण हो गई और वह आत्मा हमेशा के लिए मुक्त हो गई। ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि कोई भी साधारण स्त्री इस तरह का व्यवहार नहीं करेगी, आपका यह सोचना बिल्कुल सही है। लेकिन जो भी आत्माएं अपनी आखिरी इच्छा जब तक उनकी पूरी नहीं होती है तब तक भटकती हैं, या तो mantra के माध्यम से अथवा उनकी जो अंतिम इच्छा जिसकी वजह से उन्हें आत्मा रूप में भटकना पड़ रहा है वह अगर पूरी हो जाती है, चाहे उसे कोई दूसरा पूरा कर दे, तो निश्चित रूप से उसकी मुक्ति हो जाती है। ऐसा देखने में भी आया है कि जो लोग किसी वजह से भूखे रहकर मर जाते हैं, अगर उन्हें भोजन दिया जाता है तो वह आत्मा मुक्त हो जाती है। कोई आत्मा अगर तालाब में डूबकर मरी हो और अगर किसी ने तालाब से किसी को बचा लिया तो भी आत्मा मुक्त हो जाती है। इसी तरह के हजारों उदाहरण पड़े हैं। जिस चीज से कोई आत्मा भटक रही है, अगर वही कार्य कोई व्यक्ति कर देता है तो निश्चित रूप से उस आत्मा की मुक्ति हो जाती है और वह बंधन से मुक्त होकर के इस प्रेत लोक को छोड़ सकती है और नए जीवन की ओर गमन कर सकती है। यहाँ पर ऐसा ही कुछ घटित हुआ था। तो अगर आज का अनुभव आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।